Hello everyone, तो आज मैंने देखिए बनाया था गांव जैसा बिल्कुल बाटी चोखा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुआ था। इसे मैंने बनाया है मुंबई में। अक्सर हम गांव में जाते हैं तो बाटी चोखा बिना एंजॉय करे आते नहीं हैं, क्योंकि हम जब भी छुट्टी में जाते हैं तो हमें चाहिए रहता है, क्योंकि बच्चे को अक्सर ये सब पसंद आता है। और आजकल के बच्चों को बताना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये सब भी देसी स्टाइल ये सब चीज़ है और खाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उन्हें अनहेल्थी खाना आजकल पसंद आता है। तो उन्हें हमें ही याद दिलाना पड़ेगा कि हाँ ये सब भी खाया जाता है। तो मैंने यहाँ पे देखिए घर पे ही बना दिया था, बाहर ऐसे ही थोड़ा सा लकड़ी वगैरह था तो मैंने जला के बना दिया फ्रेंड। और इसका वीडियो स्किप हो गया पता नहीं कैसे, इसलिए मैं आपको पूरा नहीं दिखा पाई। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने घर पे ही इसे आलू तो उबाल लिया था, उसमें भून लिया था, और साथ ही घर पे ही मैंने एक सूखी लाल मिर्च और टमाटर को अच्छे से भून लिया है गैस पे। और चोखा भी मैं बना दे रही हूँ, बहुत ही simple तरीका है लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा था। तो देखिए इसमें डाल देते हैं एक चम्मच ऑयल, स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। और देखिए सूखे हुए मिर्च को ना फ्रेंड्स मैंने अच्छे से इसमें मिक्स कर लिया है, तो आपको एक्स्ट्रा मिर्च डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आप तीखे के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और मैंने एक मीडियम साइज़ का ऑनियन ले लिया था, उसे भी डाल दिया है। तो दे सकते हैं simple तरीके से बहुत ही टेस्टी चोखा हमारा तैयार भी हो चुका है। बनाते टाइम बारिश का मौसम था और लकड़ियाँ बहुत जल्दी एकदम नमी जैसी थी और बन नहीं पा रही थी, ऐसा लगा कच्चा रह जाएगा, लेकिन बिल्कुल परफेक्टली तैयार हो चुकी थी फ्रेंड। तो I hope कि मेरी आज की recipe आपको अच्छी लगी हो ना, प्लीज़ हमें ज़रूर बताइएगा। मैं ऐसे नए नए डिशेस लेके आते रहती हूँ। और अगर आपको कुकर में बाटी सीखना है बनाना तो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपको ज़रूर बनाकर दिखाऊंगी। तो चलिए फ्रेंड, ऐसे ही मिलते हैं नई recipe में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए friend bye bye and take care.